Hello guys, welcome back. तो गाइस मैं हूं Advocate Sumit. तो गाइस आज हम स्टार्ट करेंगे, आप थंबनेल देखकर समझ गए होंगे कि आज हम स्टार्ट करेंगे c.r.p.c के सेक्शन से 438, जो कि डील करती है anticipatory bail, यानी कि हिंदी में बोले तो अग्रिम जमानत। ठीक है, आपने थंबनेल देख के सोचा हो कि भाई जेल में जाने से पहले जमानत कैसे, जेल जाने से पहले जमानत कैसे हो जाती है ना, तो हम इस चीज़ के बारे में बात करेंगे आज, जो कि डील करती है 438 c.r.p.c anticipatory bail. तो गाइज 438 का मतलब ये है anticipatory bail का कि अगर किसी इंसान को शक है कि भाई कोई इंसान मेरे खिलाफ झूठी एफआईआर करवा सकता है, झूठा केस करा सकता है, या मैं झूठे मुकदमे में फंसा सकता है इंसान, तो वो इंसान पहले से पहले जाकर अपनी बेल ले सकता है सेशन कोर्ट से 438 के हिसाब से। ठीक है, सेशन कोर्ट से अपनी बेल ले सकता है। अगर उसको सेशन कोर्ट से बेल नहीं मिलती, सेशन कोर्ट उसकी बेल रिजेक्ट कर देता है, डिसमिस कर देता, तो हाई कोर्ट से अपनी बेल ले सकता है। ठीक है, मतलब उसको जब शक हो कि कोई मेरे ऊपर केस कर सकता है, झूठा केस, तो पहले से पहले जाकर अपनी बेल ले सकता है सेशन कोर्ट से या फिर हाई कोर्ट से। पहले session court, after then high court. ठीक है, लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, आपको बेल तो मिल जाती है, ठीक है, लेकिन कई बार बेल इसमें नहीं भी मिलती, anticipatory bail नहीं मिलती, क्योंकि इसमें जब आप बेल लगाते हो तो सेशन कोर्ट या हाई कोर्ट में कहीं भी लगाते हो तो जज हमेशा ये देखता है कोर्ट कि भाई ये जो इसका केस है वो ज़्यादा सीरियस केस तो नहीं है, मतलब कि अगर हम इसको बेल दे देते हैं तो जो भी गवाह वगैरह एविडेंस है ये कल को उनका छेड़छाड़ी कर सकता है, अगर ये बाहर रहेगा तो गवाह को नुकसान पहुंचा सकता है। ठीक है, तो उस केस में भी वो आपकी बेल को रिजेक्ट कर सकता है, जज आपकी बेल को डिसमिस कर सकता है। और आपका बैकग्राउंड देखेगा वो आपका बैकग्राउंड किस टाइप का है, यानी कि मतलब आप ऐसे इस टाइप के ऑफेंस करते रहते हो, आप हैबिचुअल ऑफेंडर हो, मतलब कि आप कई बारी इस तरह के क्राइम करते रहते हो आप इस तरह के, ठीक है, तो उस टाइम पे भी आपकी बेल डिसमिस कर सकता है, है ना। या फिर आप जहाँ रहते हो उससे अदर स्टेट में भाग सकते हो, कल को ट्रायल चलेगा तो आप हियरिंग पे ना हो, डेट वगैरह पे ना हो, तो इन सब चीज़ों को देख के कोर्ट आपके बेल को डिसमिस कर सकता है। और जब आपको अगर कोर्ट बेल दे भी देता है तो उसमें भी टर्म एंड कंडीशन होती है कि आपको जो बेल दी है आप हर डेट पर आओगे, या फिर आपको पुलिस ऑफिसर पुलिस स्टेशन में बुलाएगा वेरिफिकेशन के लिए, तो आपको उसमें भी जाना पड़ेगा, आपको कोऑपरेट करना पड़ेगा पुलिस ऑफिसर के साथ। और जो भी डेट आपकी कोर्ट में होगी आपको उस डेट पे कोर्ट में भी आना होगा। बाई चांस आप कोर्ट में नहीं जाते या पुलिस ऑफिसर के साथ कोऑपरेट नहीं करते हो तो आपकी anticipatory bail उसी टाइम पे डिसमिस हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी वो, समझ रहे हो। तो कहने का मतलब इतना सा है कि अगर आपको लगता है कि आपके ऊपर कोई झूठा केस कर सकता है तो आप पहले से पहले जाके अपनी जमानत ले सकते हो सेशन कोर्ट से, और सेशन कोर्ट में नहीं होती तो हाई कोर्ट में आप ले सकते हो। ठीक है, लेकिन ध्यान रखना कि उसमें आप ये ना हो कि आप पहले भी कई केसों में कन्विक्ट हो, कि आप इस तरह के केस करते रहते हो, तो आपकी बेल डिसमिस कर सकता है कोर्ट, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है गाइस। तो चलो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ में आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।